सुचेता क्रिपलानी जन्म 25 जून 1908 निधन 1 दिसिंबर 1974 सुचेता क्रिपलानी का जन्म हर्याना के अमबाला शहर में संपन्न बंगाली ब्राहमन परिवार में हुआ था उनके पिता सरकारी चिकित सक थे उनकी प्रारमविक शिक्षा का स्कूलों में पूरी हुई क्योंकि हर दो-तीन वर्ष में पिता का तबादला होता रहता था आगे की पढ़ाई के लिए उन्हें दिल्ली भीज दिया गया डिल्ली विश्वविद्याले के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से उन्होंने इतिहास विश्यमिस नातक की डिग्री हासिल की कॉलेज से निकलने के बाद 21 वर्ष की उम्र में ही ये स्वतंत्रता संग्राम में कूदना चाहती थी पर दुर्भाग्यवश वहैसा कर नहीं पाई क्योंकि 1929 में उनके पिता और बहन की मृत्यू हो गई और परिवार को संभालने की जिम्मदारी सुचेता के कंदो पर आ गई इसके बाद वे बनारस हिंदू विश्वविद्याले बीएच यूप में समवैधाने कितिहास की व्याख्याता बन गई सन 1936 में 28 साल की उम्र में उन्होंने भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस के मुख्य नेता जेवी क्रिपलानी से विवाह किया सुचेता के इस कदम का उनके घर वालों के साथ महात्मा गांधी ने भी विरोध किया था जेवी क्रिपलानी सिंधी थे और उम्र में सुचेता क्रिपलानी से 20 साल बढ़े थे इसके अलावा गाधी जी को डर था कि इस विवाह के कारण आचार्य जो उनके दाहिने हाथ थे कही स्वतंत्रता संग्राम से पीछे न हच जाए आचार्य क्रिपलानी का साथ पाकर सुचेता पूरी तरह से राजनीती में कूर पड़ी 1940 में उन्होंने भारतिय राष्ट्रिय कांग्रेस की महिला शाखा अखिल भारतिय महिला कांग्रेस की स्थापना की 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय होने के कारण उन्हें एक साल के लिए जेल जाना पड़ा 1946 में वह सम्विधान सभा की सदस्य चुनी गई 1949 में उन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक प्रतिनिधी के रूप में चुना गया था